आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि अपने pan card में आधार नंबर को कैसे लिंक करेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये बोल दिया जाए कि आपको pan card में आधार नंबर लिंक करने आता है, तो वो बोलता है कि हमें नहीं आता है। और इस सिचुएशन में अगर आप शॉप वाले के पास जाते हैं, दुकान वाले के पास जाते हैं, साइबर कैफे में जाते हैं, तो वहाँ पर आपको वन हंड्रेड से वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की चार्ज कर देता है और वो आपको देना पड़ता है। तो मैं आपको घर बैठे बताऊँगा कि किस तरीके से आप अपने लैपटॉप से, अपने मोबाइल फ़ोन से pan card में आधार कार्ड को कैसे लिंक करेंगे, इसका मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। सो गाइस, मैं हूं इंजीनियर raza और मैं आपसे सजेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस रेड बटन को दबा के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरीके का नया नया वीडियोस पाइए आप रोजाना। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप अपने pan card में आधार नंबर को लिंक करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Shut up and sit down.
Pan card में आधार नंबर लिंक करने के लिए मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा कि किस तरीके से आप pan card में आधार नंबर लिंक करेंगे। मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जहां से जाने के बाद भी आप इस पेज पे आ सकते हो, या आप अपने मोबाइल या लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो आप उसमें ब्राउज़र ओपन करेंगे और ब्राउज़र में टाइपिंग करेंगे ई फिलिंग, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से वेबसाइट ये ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ जो देख रहे हैं पहले वाले लिंक, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ई फिलिंग का जो वेबसाइट ओपन होकर आ जाता है। यहाँ पर देख रहे हैं लेफ्ट साइड में स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए, यहाँ पर देख रहे हैं कि आधार लिंक, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज ओपन होके आ जाता है। अब यहाँ से बहुत ही आसानी से आप अपने pan card में आधार नंबर लिंक कर सकते हैं। दूसरा मैं दिखा देता हूँ, दूसरा मैं आपको यहाँ पर टाइपिंग कर देना है टीन एन डी एल एस। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये पेज ओपन होके आ जाता है। अब पहले वाला जो लिंक है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि have you link your Aadhaar with PAN, yes continue करेंगे। इसके बाद यहाँ बोला जा रहा है कि welcome to TIN website, yes continue करेंगे। इसके बाद ये आपके सामने कुछ pan card का आपको पिक ओपन होकर आ जाता है, रीड कर लेंगे, मुझे पता है किसी को रीड करना नहीं है, कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आइएगा लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पे आपको मिलता है क्विक लिंक, यहाँ नीचे मिलेगा आधार पैन लिंक, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ ऑप्शन मिल जाता है आपको लिंक आधार टू पैन, इस पर क्लिक करेंगे। अब ये वाला जो ऑप्शन है, अब पहले वाला मैं दिखाया था वो जो ई फिलिंग के द्वारा किए थे, ये दोनों सेम ही है, तो आप जिससे करना चाहे उससे आप कर सकते हैं। चलिए मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ और मैं पहले वाले से मैं जो आधार को लिंक कर लेता हूँ। तो pan card में आधार नंबर लिंक करने के लिए अपना यहाँ पैन नंबर डालेंगे, ये आधार नंबर, ये यहाँ आधार नंबर डालेंगे, आधार पे जो नाम है वो नाम यहाँ पे डालेंगे। चलिए मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ क्योंकि हमें तो करनी है।
अब यहाँ पे अपना पैन नंबर डालेंगे, यहाँ आधार नंबर डालेंगे, आधार पे जो नाम है वो डालेंगे। अब यहाँ बोला जा रहा है कि I have only year of birth in Aadhaar, मतलब आपके जो आधार है उस पर सिर्फ ईयर है, मतलब आपका जो डे है और मंथ नहीं है। अगर नहीं है तो सिंपली ईयर है सिर्फ सिर्फ आपके आधार पे, तो यहाँ चेक मार्क करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड पे डे, मंथ और ईयर तीनों है तो यहाँ पे आप चेक मार्क नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए, यहाँ बोला जा रहा है कि I agree to valid my Aadhaar details with U I D A I, तो ये आपको इस पर चेक मार्क कर देना है। यहाँ पे कैप्चा है, आपको कैप्चा इसमें डाल देना है। अगर कैप्चा के द्वारा आप रजिस्टर करना नहीं कर, करना चाहते हैं तो यहाँ पे कैप्चा डाल के यहाँ लिंक आधार पे ओके करेंगे। अगर आप ओ टी पी के द्वारा आप अपने pan card में आधार नंबर लिंक करना चाहते हैं तो सिंपली जो है यहाँ चेक मार्क करके ओ टी पी मंगाएंगे। तो चलिए हमें कैप्चा डाल के यहाँ पे लिंक पे ओके करेंगे। तो मैं यहाँ कैप्चा डाल देता हूँ। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता है तो यहाँ से कैप्चा को आप रिफ्रेश करके दूसरा कैप्चा ला सकते हैं। चलिए मैं कैप्चा यहाँ डाल देता हूँ। अब मैं यहाँ कैप्चा डाल दिया। कैप्चा डालने के बाद यहाँ लिंक आधार पे ओके करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा ऑलरेडी यहाँ पे जो आधार कार्ड pan card में जो है ये लिंक हो चुका है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ग्रीन का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। तो आप भी बहुत ही आसानी से इसी तरीके से अपने pan card में आधार नंबर लिंक कर सकते हैं।
सो गाइस, आपने जाना कि किस तरीके से हम अपने pan card में आधार नंबर को लिंक करेंगे। सो I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर आपके दिल में कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके पूछ सकते हैं।